हेलो फ्रेंद्स वेलकम बैक तो मैं चैनल शुषमस कींदम आज मैंने एक क्राफ्ट सप्लाई बनाया है अपने घर पे ही क्योंकि मैंने कुछ प्रोजेक्ट बना रही थी वहां मुझे जैसो की जरुरुरत थी जाड बनाना है तो आप कि बना एक जन्ग सकते हैं अकर आपके बस प्रोजेशन, नहीं ना हो तो आप घर पर पाउडर भी यूज पाउडर Android अगर आपको जादा बनाना है तो आप इसे प्रोजेशन में क्योंकिन बढ़ा सकते हैं यह हैं नेक्स्ट अगर आप इसको कोई गलर देना चाहते हैं तो आप इस को एड़ कर सकते हैं बट वाइट जैसो बेस्ट रहता है क्योंकि इसके उपर आप कोई भी कलर एड़न कर सकते हैं तो यहां मैं white acrylic color ले रही हूँ और यह मैं half tablespoon add कर रहे हूँ अब मैंने तो actually बहुत सारे combinations try किये थे बड़ यह वाला combination मेरा best work किया है आप भी मुझे comment section में बताएगा कि आपका यह proportion work किया यह नहीं मैं next projects जल्द ही लेकी आऊंगी using this gesso तो ना इसको आप mix कर लीजिए धिरे धिरे अगर यह थोड़ा सा ज्यादा थिक लगता है तो आप one tablespoon of water cement और add कर सकते हैं यह मुझे थोड़ा थिक लगा ना यू कन सी अच्छा texture दे रहा है मुझे इस consistency आप चिक कर सकते हैं ऐसी consistency हमें रखनी है ना ज्यादा fluidy ना ज्यादा solid types ना इसको मैंने एक airtight container में डाल लिया है और यह मेरा white gesso अब ready है white gesso actually surface को prime करता है आप इसको किसी भी surface पे use कर सकते हैं like glass, wood, cardboard, etc. मैं आपको कुछ surface पे check out करके बताऊंगी कि यह मेरा gesso कैसा work कर रहा है तो video में end तक बने रहिएगा you can store also this for 2-3 months in an airtight container यह अपको काफी लंबे राइम तक टच चल जाएगा तो मैं suggest करेंगी आप थोड़ा थोड़ा ही बनाई है let's check out कि यह कैसा work कर रहा है यह मेरा पास एक glass bottle पड़ी है soon I will share this project also यह देखी यह paint करके इतना अच्छा coverage दे रहा है घर पे ही बना हुआ है यह craft supply और आप भी बना सकते हैं इसको अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो definitely एक like ज़रूर दीचेगा और चैनल को subscribe भी करना मत बूलेगा now यह मेरे पास एक टुटा हुआ kitchen bowl है तो इसको भी मैं सोच रही थी planter में convert करने का तो मैं इसको भी आपको paint करके दिखा रही हूँ देखिए इसका सारा print cover हो गया बहुत अच्छे तरह से और यह surface को अच्छे से prime कर देता है तो आप इसके उपर अब कोई भी color addon कीजेगा thanks for watching guys